तो ishq ho hi gya. भाग चौदह। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ से ही राधा दूसरी ओर पीठ कर ली। हालाँकि अंतिम राधा की खुले पीठ को देख लिया था, इसलिए वो भी दूसरी ओर मुड़ गया। माफ माफ़ करिएगा, हमें पता नहीं था कि आप कपड़े बदल रहे हैं। गलती तुम्हारी नहीं, उठते हुए। मैं ही नहीं बताई। वो बाथरूम की ओर बढ़ गई। अंतिम बिस्तर से सारा सामान हटाने लगा और बाथरूम की ओर देखा। राधा को अंदर गए काफ़ी वक्त हो चुका था। तभी कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। अंतिम दरवाज़ा खोला तो चाची जी खड़ी थी, खाने की दो थाली लिए। राधा थक गई होगी ना, इसलिए हम ही खाना लेते आए। अंतिम थाली पकड़ा तो सुब्रा पानी का गिलास अंदर रखती हुई बोली, भैया भाभी कहाँ है? राधा जी बाथरूम में गई हैं। चलो तुम लोग खाकर आराम करो, हम चलते हैं नीचे सबको खाना परोसने, कहकर चाची जी सुब्रा के साथ चली गई। दरवाज़ा बंद कर अंतिम खाने की थाली टेबल पर रखा और बाथरूम के पास आकर नॉक करते हुए पूछा, राधा जी खाना आ गया? राधा जो थक हार चुकी थी, लेकिन जहां उसका बाल जिप में फंसा था वहां उसका हाथ नहीं पहुंच पा रहा था। बस एक मिनट में आई, राधा अपनी थकावट भरी आवाज़ में बोली। आप ठीक तो हैं राधा जी? अंतिम परेशानी से पूछा। वो मेरे बाल चेन में फंस गए हैं, अब नहीं जिप बंद हो रहा है और नहीं बाल निकल रहे। उफ, कैंची देंगे क्या? बाल ही नीचे से काट देती हूँ, राधा परेशान होकर बोली। हम हम बुलाएं किसी को? अंतिम उससे पूछा। राधा अपने दर्द हो रहे हाथ को झटकते हुए बोली, उफ, अभी सब खा रहे होंगे और आप कैंची दीजिए। अंतिम कैंची लिया और बाथरूम का दरवाज़ा खोलने को बोला। राधा जैसे दरवाज़ा खोली, अंतिम आंखें बंद किए खड़ा था। राधा जी आपके बाल खराब हो गए तो? पर कब से बाल भी दर्द हो रहा और इसे निकालने में हाथ भी, राधा परेशानी से बोली। रुकिए आप। अंतिम जल्दी से कमरे के बाहर निकला और नीचे पहुंचकर वह रसोई के पास गया। सभी खाना खा रहे थे, लेकिन विशाखा चाची और सुधा जी बची हुई थी। अंतिम धीरे से चाची को इशारा कर अपने पास बुलाया। चाची सीढ़ियों के पास गई और अंतिम से पूछी, क्या हुआ, कोई बात है? चाची, राधा जी को आपकी ज़रूरत है। चाची परेशानी से पूछी, क्या हुआ?
उनका बाल सूट में फंस गया है। वो कब से बाथरूम में अकेले परेशान हो रहे। हम तो नहीं जा सकते इसलिए आपको बुलाएँ। अंतिम परेशानी से सारी बात बोल गया, लेकिन ये ध्यान नहीं दिया कि अपने रिश्ते की सच्चाई भी विशाखा चाची को बता दिया। चाची जी समझ गई कि अभी अंतिम और राधा एक दूसरे के साथ सहज नहीं हो पाए हैं। चलो, कहती हुई चाची ऊपर की ओर बढ़ी और अंतिम के साथ उसके कमरे में आई। राधा जी, चाची आपकी मदद कर देंगी, अंतिम बाथरूम के बाहर से बोला। राधा भी खुश हो गई कि कोई तो उसकी मदद करने आया। चाची अंदर गई और राधा के बाल को जिप से फंसा देख बोले, ये तो बहुत बुरी तरीके से फंसा है। तो चाची जी बाल ही काट दीजिए, ये लीजिए कैंची। राधा कैंची उन्हें थमाती हुई बोली। चाची हंस पड़ी, पागल, इसके लिए इतने अच्छे बाल खराब कर देगी? अरे हम नहीं निकाल सकते तो क्या हुआ, अंतिम हुआ है ना, वो हर फंसी और उलझी चीज सुलझाने में एक्सपर्ट है। चाची जैसे ही बोली, राधा का दिल जोरों से धड़कने लगा। उसके कपड़े अस्त व्यस्त थे और पूरा पेट खुला हुआ था। वो ऐसे में अंतिम के सामने कैसे जा सकती थी? नहीं नहीं चाची, हल्का सा फंसा है, बस मेरा हाथ नहीं पहुंच रहा, मैं सूट को निकालूंगी तो और न फंस जाए बाल, राधा घबरा कर बोली। चाची राधा के बाल पकड़ी और जिप में और फंसाती हुई मन में बोली, बहुत दूरियां हो गई तुम दोनों की, अब ये छोटी चाची मिटाएगी तुम दोनों के बीच के फॉर्मेलिटी को। अरे हे भगवान, चाची नाटकीय ढंग से चिल्लाई, जिसे सुन राधा और अंतिम दोनों घबरा गए। क्या हुआ चाची? अंतिम बाहर से बेचैनी से पूछा। बाल तो बुरी तरीके से उलझ गया। अंतिम, तुम्हें तो आता है ना सब कुछ सुलझाना, चाची के कहते ही अंतिम घबरा गया। हम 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 कैसे? क्यों पति हो राधा की इतनी मदद नहीं कर सकते बेचारी के? देखो तो कितनी तकलीफ में। रहने दो, आओ राधा बाल ही काट देते हैं तुम्हारा। क्या हुआ अगर तुम्हें थोड़ा दुख होगा? चाची जोरों से बोली ताकि अंतिम को सुनाई पड़े और वो मदद करने के लिए आ जाए, और हुआ भी वैसा ही। अंतिम अंदर आ गया। कहाँ उलझा है चाची? अंतिम हिचकिचाते हुए बाथरूम में दाखिल हुआ।
चाची राधा के पीठ के सामने से हट गई। अंतिम राधा के पास आया और धीरे से हाथ जिप के पास ले जाकर बाल को निकालने लगा। राधा अपनी नंगी पीठ पर अंतिम की ठंडी उंगलियों को महसूस कर काँप उठी। चाची दोनों को अकेला छोड़ मुस्कुराते हुए कमरे से निकल नीचे चली गई। अंतिम के लिए ये पल बहुत मुश्किल बीत रहा था। वो जानता था, राधा भी असहज हो रही, लेकिन कमबख्त ये बाल भी इतना उलझ चुका था कि अंतिम को गुस्सा आने लगा। वो जितनी जल्दी हो सके बाल सुलझाकर साइड कर दिया। हो गया राधा जी, कहता हुआ अंतिम नजरें चुराते हुए बाथरूम से बाहर निकल गया। राधा दीवार से सटकर आँखें बंद कर खड़ी हो गई। ये पहली मर्तबा था जब किसी मर्द ने उसे ऐसे छुआ था। थोड़ी देर में राधा बाहर आई। अंतिम खाने की थाली रखे राधा का ही इंतज़ार कर रहा था खाने के लिए। अब आदत जो लग गई थी एक साथ खाने की, दोनों एक दूसरे से बिना नजरें मिलाए खाने के लिए बैठ गए। चाची सब्जी बहुत अच्छी बनाती हैं। राधा कोई दूसरी बात करती हुई अंतिम से सहज होने की कोशिश की। अंतिम कोई जवाब नहीं दिया और खाने की थाली देखता रहा। उसकी आँखें खाने को यूँ देख रही थी जैसे वो खाना उसके हलक से नहीं उतरेगा। क्या हुआ दुबे जी? राधा अंतिम की ओर देखते हुए पूछी। अब की बार भी कोई जवाब नहीं, मानो राधा की आवाज़ ही उस तक नहीं पहुँच रही थी। अंतिम तो किसी ख्याल में खोया था, तभी उसके कंधे पर हल्का थपथपाकर राधा उसकी तंद्रा तोड़ी। हाँ हाँ। अंतिम राधा की ओर देखा। क्या हुआ है? राधा अपनी भौवें सिकोड़ सवाल की। उसके सवाल का जवाब अंतिम नहीं जानता था कैसे दे। राधा उसके चेहरे पर कोई भाव न देख एक बार खाने की ओर देखी और कुछ तो था जो उसे खटक गया। ये सब्जी नहीं खाते क्या? राधा बोली ही थी जब अंतिम अपनी थाली एक और सरका कर उठने लगा, मगर राधा तत्काल उसकी कलाई थाम ली। नहीं, पहले जवाब दो। अंतिम राधा को एक नज़र देखा, फिर सब्जी की ओर देखा। एलर्जी है हमें चने से। इतना सुनते ही राधा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई। क्या कोई इस बात को ध्यान नहीं दिया कि अंतिम को एलर्जी है चने से? वो अंतिम की थाली जल्दी से दूसरी ओर सरका दी। ये मतलब चाची ध्यान नहीं दी?
शायद भूल गई होंगी। अंतिम धीमे स्वर में जवाब दिया। उसका जवाब सुनते ही राधा तपाक से बोली, और माँ? अंतिम कोई जवाब नहीं दिया। राधा अब भी अंतिम की कलाई पकड़ी हुई थी। जब अंतिम कुछ बोला नहीं तो राधा दोनों की थाली लिए उठी। कोई बात नहीं, मैं कुछ और लेकर आती हूँ। छोड़ दीजिए राधा जी, एक दिन नहीं खाएँगे तो मर नहीं जाएँगे। खबरदार, आइंदा ऐसी बात भूल कर भी मत बोलना। राधा गुस्से में अंतिम की ओर देखी। जानती हो जान कितनी कीमती है? किसी के जाने के बाद हाल बुरा हो जाता है पूरे परिवार का। अंतिम राधा के हाथ से अपना हाथ छुड़ा कर कहा, हर घर में ऐसा नहीं होता राधा जी, आप खा लीजिए। राधा को अंतिम की बात में एक दर्द महसूस हुआ, सालों पुराना दर्द। लेकिन इस दर्द के चक्कर में वो अंतिम को भूखा नहीं छोड़ सकती थी। ठीक है, तुम यही चाहती हो ना मैं भूखी रहूँ, कोई बात नहीं, कहकर राधा भी उठ खड़ी हुई। उसकी बात सुन अंतिम घबराया। नहीं राधा जी, भूखे पेट सोने से पेट दर्द होगा। राधा अंतिम की ओर थोड़ा बढ़कर आई और अंतिम के चेहरे को अपने हाथ में थामे बोली, तुम्हारे पास भी पेट है दुबे जी, जो भूख से दर्द करता है। अभी मैं दूसरी सब्जी बना रही, फिर मिलकर खाएँगे। राधा की बात पर अंतिम उसे गौर से देखने लगा। तभी राधा को आभास हुआ वो अंतिम के कितने करीब खड़ी है और अंतिम का चेहरा उसके हाथ में थामा हुआ है। जल्दी से अपना हाथ पीछे खींचकर दूसरी ओर मुड़ गई। राधा की साँसें तेज हो चुकी थी। वो हड़बड़ाकर बाहर जाते हुए खुद से बोली, ये क्या कर रही थी राधा? क्या सोच रहे होंगे दुबे जी? इधर अंतिम अभी भी उस ओर देख रहा था जहाँ राधा गई थी। उसके मन में कई ख्याल आ रहे थे और अजीब सा दर्द भी था कि क्यों जिस तरह राधा उसके लिए आज फिक्रमंद है, कोई और क्यों नहीं। उसकी अपनी माँ ये बात याद नहीं रखेगी बचपन से अंतिम को चना मना है। अंतिम तो अब मायूस भी नहीं होता, कैसे होता बेचारा। अब तो मायूसी ने भी उसका साथ छोड़ दिया था। इस कदर अकेला था वो। कुछ देर में राधा वापस कमरे में आई। उसके हाथ में अब दो नई थालियां थीं जिसमें कद्दू की सब्जी थी और वही रोटियां।
आओ बैठो। राधा थाली ज़मीन पर रखते हुए बोली। अंतिम उसकी बात पर सिर हिलाया और राधा के सामने बैठ गया। दोनों अब आराम से खा रहे थे बातें करते हुए। या कहें तो राधा ही बोले जा रही थी। अंतिम तो खामोशी से उसकी बात सुन रहा था। तभी अंतिम की नज़र कमरे में हर ओर दौड़ी। वहाँ कहीं भी उसका अलग से बिस्तर या चटाई नहीं था। हमारी चटाई कहाँ है? अंतिम अचरज से सवाल किया, जिसपे राधा अपने खाने का निवाला खाती हुई बोली, चाची जी को ज़रूरत थी तो मैं दे दी। कब? अंतिम हड़बड़ा कर पूछा। सुबह में, राधा जवाब दी। तभी अंतिम फिर पूछा, और हमारा बिस्तर? वो भी दे दी। राधा अगला निवाला खाती हुई बोली। अंतिम थोड़ा सोच में पड़ गया और कहा, कोनो बात नहीं, हम ऐसे ही सो जाएँगे। ऐसे क्यों? तुम मेरे साथ सोओगे? राधा बड़े लापरवाही से बोल गई, मगर उसकी बात सुनते ही अंतिम के गले का खाना अटक गया और वो ज़ोरों से खांसने लगा। वहाँ राधा को आभास हुआ तो वो अपना सिर पर मारकर अंतिम को पानी थमाती हुई समझाई, देखो, गलत मत समझो, मेरे कहने का मतलब है बिस्तर बड़ा है, दोनों आराम से सो जाएँगे। मगर आप असहज मतलब हम आप साथ एक बिस्तर पर। अंतिम कुछ बोलना चाहता था, मगर शब्द उसके मुँह से निकल नहीं रहे थे। बीच में तकिया रख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। वैसे भी आप पर भरोसा है दुबे जी। राधा अंतिम से बोली। अंतिम पानी पीकर पानी का गिलास थाली के पास रखा और सर झुकाए बोला, मगर फिर भी आपको ये ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं। हमें मालूम है आप ये सब हमारे लिए बोल रही हैं। ऐसी बात नहीं दुबे जी, इतने दिन में एक बात का विश्वास है, तुम कभी कुछ ऐसा नहीं करोगे जिससे मुझे तकलीफ़ हो। राधा मुस्कुराकर जवाब दी। उसकी बात सुन अंतिम अपना सिर झुकाए खाने लगा, मगर एक हल्की सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आ गई। आज कितने वक्त बाद किसी ने उस पर विश्वास किया था। वहीं राधा की आंखें फिर चौड़ी हो गईं, क्योंकि उसने ध्यान दिया कि जल्दबाजी में राधा अपना जूठा पानी ही अंतिम को पीने को दे दी और अंतिम भी बिना ध्यान दिए उसी ग्लास से पानी पी रहा था, जहाँ इस वक्त राधा के लिपस्टिक का निशान था और वो लाली अब कुछ कुछ अंतिम के होठों पर जा लगी।
तो हेलो हेलो हेलो, सबकी डिमांड है कि पार्ट रोज़ लाइए, आप डेली पार्ट क्यों नहीं देती? तो ये बताइए, इतने लोग इसको, इस पूरे वीडियो को देखते हैं और कितने कमेंट करते हैं और कितने लाइक? तो जब सभी कमेंट करने लगेंगे तो मैं भी जल्दी पार्ट लाऊँगी। तो जिसको जल्दी पार्ट चाहिए वो जल्दी से कमेंट कर दो।